एक तरफ सीएम के सागर आगमन की तैयारियाँ जोरों पर चल रही हैं तो दूसरी तरफ निगम भी प्रयासरत है कि सीएम जब सागर आए तो उन्हें क्लीन sagar, ग्रीन sagar नजर आए। इसलिए तो आवारा पशुओं के मुख्य मार्गों में विचरण का दंश झेल रहे smartcitysagar से ऐसे मवेशियों को शहर से बाहर करने की कार्रवाई जोर शोर से चल रही है। निगम आयुक्त तो राजकुमार खत्री का निर्देश और फिर इस निर्देश का पालन करने मुख्य किरदार में आ गए निगम आयुक्त बघेल और दल बल के बीच उपस्थित लोकप्रिय दबंग कर्मचारी चौरसिया जी। शहर में लगातार चार दिनों से आवारा पशुओं को पकड़ने की कार्रवाई चल रही है और इस कार्रवाई को लेकर निगम का प्रमुख फोकस सीएम के आयोजन स्थल पीटीसी ग्राउंड के आसपास ज्यादा नजर आ रहा है। यहाँ निगम के दमदार दल ने तीन दर्जन से ज्यादा आवारा पशु पकड़े हैं, जो कि काबिले तारीफ है। भले ही निगम के इस दल के पास सुरक्षा के पर्याप्त संसाधन ना हो, लेकिन सिर्फ हाइड्रोलिक वाहन और सामान्य चार पहिया वाहन के सहारे ये फौज आवारा पशुओं को पकड़ने में लगी है। मल्टीटास्क में उलझे निगम के इस अतिक्रमण दल ने निगम कार्यालय के सामने से लेकर पीली कोठी मार्ग, पीटीसी मैदान, सिविल लाइंस का पूरा इलाका छानकर यहाँ विचरण कर रहे तीन दर्जन से ज्यादा पशुओं को पकड़ा है। निगम के अमले के पास कोई विस्तृत खाका नहीं है कि संख्यात्मक रूप से कितने आवारा पशु हैं जो प्रतिदिन शहर के सैर सपाटे पर निकल पड़ते हैं। साथ ही वो कौन से संवेदनशील इलाके हैं जहां ऐसे पशुओं की आवारगी करने की बहुतायत संख्या है। लेकिन निगम आयुक्त ने अपने अतिक्रमण दल को इस बार सही मायने में सटीक पैमाने पर कसा है। इसी का नतीजा है कि चार दिनों के भीतर सत्तर से ज्यादा आवारा पशुओं को पकड़कर शहर से बाहर का रास्ता दिखाया गया है और काफी हद तक शहर में यातायात के लिए प्रमुख मार्गों का रास्ता भी साफ हो चला है। साथ ही स्वच्छ sagar यानी क्लीन sagar भी कुछ हद तक नजर आने लगा है।